हाँ भाई, D P P number five अपन कर चुके थे, अब D P P number six अपन करते हैं। सबसे पहले D P P नंबर जो सिक्स है इसके आंसर की नोट कर लीजिए। तो इसमें question number one, question number one में ट्रू फॉल्स है, तो इसका जो आंसर है वो ट्रू है। क्वेश्चन नंबर टू जो है इसका आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर है वो भी ए है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर भी ए बी है। क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर है वो बी डी है, B and D. Question number six का आंसर जो है वो सी ओ डी है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या जाए, ए का आंसर एस है, बी का आंसर क्यू है, सी का आंसर क्यू है और डी का आंसर are है। सबसे पहले question D P P number six की आंसर की नोट कर लीजिए। चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं, इसका डिस्कशन करते हैं। D P P number six, तो ये हमारे पास हो गया D P P number six, question number one. Question number one में बोला गया, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बचपन वाला, x का power four plus four prime कब होगा? केवल एक केस में होगा जब x natural number है, तो नेचुरल नंबर है तो केवल एक केस में होगा जब x की वैल्यू वन होगी। सही बात है, तो फॉर वन वैल्यू है तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़िए, x equal to one पे ही होगा, बाकी रख के देखो नहीं होगा। सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखें तो हमसे बोला गया कि एक्सप्रेशन हमारे पास दिया है, बचपन वाले ही है वो भी, three into a square plus one का whole square plus two into a minus one into a square plus one minus of five into a minus one का whole square minus of four into zero point seven five into a का power four plus three a minus one. बोला गया है ये simplify, when simplified reduces to, reduce हो गया क्या बनता है। ऑप्शन नंबर ए दिया है two a square minus a two a cube minus a square, B दिया है two a square minus a cube, C दिया है टू ए क्यूब और डी दिया है टू ए स्क्वायर। चलिए सॉल्व करते हैं इसको अपन। इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो इसमें अपन देखें यहाँ पे ए स्क्वायर का स्क्वायर तो हाईएस्ट पावर तो फोर आएगा, यहाँ पे ए का पावर टू है, ए का पावर वन है, तो इस टर्म का हाईएस्ट, यहाँ पे हाईएस्ट पावर इस टर्म में थ्री आएगा ए का, यहाँ पे ए का स्क्वायर हाईएस्ट पावर ए का पावर टू आएगा और यहाँ पे हाईएस्ट पावर ए का पावर फोर है। तो हम इसे मल्टीप्लाइड कर देते हैं। अगर मल्टीप्लाइड कर देते हैं तो ए के पावर फोर का कोफिशिएंट चेक करें क्या क्या आएगा। तो अगर हम ए के पावर फोर के साथ देखें ए का पावर फोर, तो ए का पावर फोर कहाँ कहाँ आएगा, यहाँ आएगा टू का, ए स्क्वायर का स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का स्क्वायर फर्स्ट टर्म होती है ए स्क्वायर फिर टू ए बी फिर बी फिर बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो ए का पावर फोर का कोफिशिएंट आएगा वन, थ्री से मल्टीप्लाइड होगा तो ये हो जाएगा प्लस थ्री। यहाँ highest coefficient of a cube है, highest power of a cube है, तो यहाँ तो ए का पावर फोर आएगा नहीं, यहाँ पे हाईएस्ट ए स्क्वायर है, यहाँ भी नहीं आएगा। अब four into zero point seven five मतलब थ्री बाई फोर, फोर से फोर कैंसिल तो माइनस थ्री, तो यहाँ पे जो कोफिशिएंट आ गया वो आ गया माइनस थ्री ए का पावर फोर, तो यह हमारे पास आ गया three minus three into a का पावर फोर। अब ए क्यूब के बारे में बात करें, अब यहाँ तो ए स्क्वायर का पावर है तो या तो ए स्क्वायर का पावर आएगा या फिर ए ए का पावर फोर आएगा या ए का पावर टू आएगा या फिर कुछ नहीं आएगा, कांस्टेंट आएगा। यहाँ तो ए क्यूब आएगा नहीं। चलिए ए क्यूब कहाँ आ सकता है, ए क्यूब यहाँ आ सकता है। जब ए स्क्वायर का ए से मल्टीप्लाइड होगा तो ए क्यूब होगा और टू से मल्टीप्लाइड होगा तो ये हो जाएगा टू ए क्यूब। अच्छा यहाँ पे ए माइनस वन का होल स्क्वायर, तो a square minus two a plus one, यहाँ भी नहीं आएगा, यहाँ भी नहीं आएगा, तो ये प्लस टू ए क्यूब हो गया। अब ए स्क्वायर देखें तो ए स्क्वायर यहाँ से आएगा, ए स्क्वायर यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से जाएगा टू ए स्क्वायर और थ्री से मल्टीप्लाइड होगा तो सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा। फिर यहाँ से आए, यहाँ भी ए स्क्वायर आएगा, जब ए स्क्वायर का माइनस वन से मल्टीप्लाइड होगा, ए स्क्वायर का माइनस वन से मल्टीप्लाइड होगा तो माइनस वन और बाहर टू है तो माइनस टू। यहाँ भी ए स्क्वायर आएगा, जब इसको ओपन करेंगे तो a square minus of two a plus one आएगा, तो ये a square into minus five या माइनस फाइव ए स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ तो है ही नहीं आगे ए स्क्वायर, तो ये आ गया हमारे पास ए स्क्वायर का टर्म। अब अपन देखें कोफिशिएंट ऑफ ए है ना, तो ए कहाँ से आएगा भाई, यहाँ तो आएगा नहीं कि यहाँ तो केवल यहाँ तो ए का पावर फोर आ रहा था plus two a square plus one, तो यहाँ तो आएगा नहीं, यहाँ आ सकता है। यहाँ क्या आएगा, ए ढूंढ रहे हैं ना अपन, तो जब ए का मल्टीप्लाइड वन से होगा तो ए आएगा और टू से आगे मल्टीप्लाइड हो जाएगा तो टू ए हो जाएगा, तो कोफिशिएंट आ जाएगा टू। यहाँ भी आ जाएगा क्योंकि ए माइनस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो a square minus two a plus one, तो माइनस टू और बाहर है माइनस फाइव तो प्लस टेन हो गया। और यहाँ पे अपन देखें तो ये फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो बाहर जो है वो माइनस ट्वेल्व इंटू ए, ये ए का कोफिशिएंट आ गया। अपन कांस्टेंट का टर्म देखेंगे, कांस्टेंट टर्म क्या आएगी, कांस्टेंट टर्म यहाँ से आएगी वन इंटू थ्री, तो कांस्टेंट टर्म यहाँ से हो जाएगी थ्री। कांस्टेंट टर्म यहाँ से आएगी जब वन इंटू माइनस वन मिलेगा तो minus one into two minus two. Constant term यहाँ से आएगी वन इंटू माइनस फाइव, भैया a square minus of two a plus one होता है ना, तो one into minus five minus five हो जाएगा, और ये माइनस वन माइनस फोर जो है वो प्लस फोर हो जाएगा। और बस यही है, इसको अपन को सिंप्लीफाई करना है। तो ये तो हो गया ज़ीरो।
और कौन सा हो गया, ये वाला भी हो गया ज़ीरो। ये हमारे पास आ गया टू ए क्यूब और ये हमारे पास आ गया माइनस ऑफ ए स्क्वायर। अच्छा यहाँ से देखें अपन, ये भी ज़ीरो हो गया, तो हमारे पास two a cube minus a square इस फॉर्म में ये सिंप्लीफाई होगा। ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। क्वेश्चन नंबर टू को नोट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू के बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे बोला गया है ए का पावर है फोर इंटू बी का पावर है फाइव, इसकी वैल्यू वन है, ये हमें गिवन है। तो हमसे बोला गया find the value of log of a का पावर फाइव इंटू बी का power four to the base a, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो अपन ऐसा करते हैं, अपन इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए अपन इसे सबसे पहले प्रिंसिपल प्रॉपर्टी नंबर वन लगाते हैं। तो लॉग ऑफ ए का power five to the base a plus log of b का power four to the base a। डरने की ज़रूरत नहीं है, रात के एक बज रहे हैं, पुलिस की गाड़ी सामने से निकल रही, लॉकडाउन चल रहा है। तो लॉग ऑफ ए का power five to the base a और लॉग ऑफ बी का power four to the base a, तो ये चीज़ हमारे पास आ जाएगी फाइव और ये आ जाएगा four into log b to the base a। तो हमें log b to the base a की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ भी हम दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं बेस ए में। तो लॉग बेस ए में हमारे पास वैल्यू आएगी ए का पावर फोर इंटू बी का पावर फाइव और इक्वल टू हमारे पास हो जाएगा log of one to the base a। तो ये हमारे पास प्रिंसिपल प्रॉपर्टी लगाएंगे तो लॉग ए का power four to the base a plus हो जाएगा लॉग बी का power five to the base a और log one to the base a zero हो जाएगा। ये हमारे पास डबल होल प्रॉपर्टी से फोर बचेगा, ये फाइव बाहर आएगा तो log b to the base a बचेगा इक्वल टू ज़ीरो। इसको हम सॉल्व करेंगे तो log b to the base a की जो वैल्यू है वो माइनस फोर बाय फाइव आ जाएगी। तो यहाँ पे हम value minus four by five रख देंगे, तो ये हमारे पास हो गया माइनस फोर बाय फाइव। तो ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन हमारे पास आ गया नाइन बाय फाइव। तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर हमारे पास आएगा वो नाइन बाय फाइव आएगा। नोट कर लीजिए यहाँ तक। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आंसर आएगा वो नाइन बाय फाइव आएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब question number four multiple correct है, चलिए देखते हैं question number four. Question number four अगर हम देखें तो which of the following equations have the value only unity as a solution. Solve करना है, चार इक्वेशंस दी हैं ए बी सी डी चारों में, चारों को सॉल्व करना है, किसकी वैल्यू वन आ जाएगी, यूनिटी मतलब वन, वो अपन को निकालना है। तो फोर्थ का अपन ऑप्शन नंबर देखते हैं ए। फोर्थ का ऑप्शन नंबर ए अगर देखें तो ये है फोर का power one by x minus two और इक्वल टू हमारे पास है log of under root ten by two. अब भाई यहाँ यहाँ पे बेस है टेन, अंडर रूट टेन मतलब टेन का पावर हाफ, टेन का पावर हाफ बाहर आया तो ये log ten to the base ten upon two, तो ten to the base ten हो गया हमारे पास वन, तो ये हो गया one by four, one by four मतलब फोर का पावर माइनस वन, और यहाँ हमारे पास है फोर का power one by x minus two, power equal कर देंगे तो यह जाएगा one upon x minus two equal to minus one, तो वन अपॉन एक्स की value minus one plus two, तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू वन, तो एक्स की वैल्यू वन, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो अपना आंसर है। सही बात है, है ऑप्शन भी अभी है। ऑप्शन नंबर ए के बाद फिर आप ऑप्शन नंबर बी को चेक करेंगे। ऑप्शन नंबर बी पे आते हैं, फोर्थ का बी देखते हैं भाई। अगर फोर्थ का बी देखें तो ये फोर्थ के बी में हमारे पास है टू इंटू है थ्री का power x plus one minus है सिक्स इंटू थ्री का पावर एक्स माइनस वन और माइनस है थ्री का power x equal to nine. तो ये से अपन देखेंगे तो ये हो जाएगा two into three into three का power x minus six into three का पावर एक्स अपॉन थ्री का पावर वन माइनस थ्री का power x equal to nine. तो ये हमारे पास टू हो गया, ये आ गया सिक्स इंटू थ्री का power x minus two into three का पावर एक्स माइनस थ्री का power x equal to nine. तो सिक्स माइनस टू और माइनस वन, तो ये हो गया थ्री इंटू थ्री का power x equal to nine. तो यहाँ से आ गया थ्री का पावर एक्स प्लस वन और नाइन मतलब थ्री का पावर टू, तो एक्स प्लस वन की वैल्यू आ गई टू, तो एक्स इक्वल टू वन, तो इसका सॉल्यूशन भी यूनिटी आ गया। तो ऑप्शन नंबर बी भी अपना आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर बी के बाद अपन आते हैं ऑप्शन नंबर सी पे। पॉज कर करके नोट करते जाना और रिवर्स कर करके एक बार और समझते जाना, इजी क्वेश्चन है। फोर्थ के सी के बारे में बात करते हैं। अब ये है सेवन इंटू थ्री का power x plus one minus of five का power x plus two equal to three का power x plus four minus of five का पावर एक्स प्लस थ्री, ये है भाई। तो ये हमारे पास है seven multiplied by three multiplied by three का पावर एक्स और ये है फाइव का power two multiplied by five का पावर एक्स इक्वल टू है थ्री का power four multiplied by three का पावर एक्स माइनस है फाइव का power three multiplied by five का पावर एक्स। तो ये हो गया twenty one multiplied by three का power x minus of twenty five multiplied by five का power x equal to eighty one multiplied by three का power x minus of one twenty five multiplied by five का पावर एक्स। थ्री थ्री वाले आइटम साथ में ले जाओ, इसको साथ में ले गए तो एट्टी वन माइनस ट्वेंटी हमारे पास आ गया सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाय थ्री का पावर एक्स, इसको साथ में ले गए तो ये हमारे पास आ गया हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय फाइव का पावर एक्स। तो यहाँ से अगर अपन ने देखा तो हमारे पास फाइव अपॉन थ्री का पावर एक्स जो है इसकी वैल्यू फाइव का पावर एक्स अपॉन थ्री का पावर एक्स क्या आ गया, फाइव अपॉन थ्री की पावर एक्स इक्वल टू है sixty by hundred, sixty by hundred मतलब six by ten, six by ten मतलब three by five, three by five मतलब फाइव बाई थ्री का पावर माइनस वन। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस वन। हम तो पूछा है वन होगी क्या, तो नहीं वन नहीं होगी, तो सी इसका ऑप्शन नहीं होगा।
आगे बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर इसका पार्ट डी करते हैं, फोर्थ का डी। फोर्थ का डी देखिए, फोर्थ का डी अगर अपन देखें तो फोर्थ का डी में है टू का power x square minus six multiplied by three का power x square minus six equal to six का पावर एक्स माइनस वन का पावर फोर अपॉन सिक्स का पावर फाइव। तो भाई ये हमारे पास पावर सेम है तो ये सिक्स का power x square minus six हो जाएगा और ये हमारे पास हो जाएगा सिक्स का power x four x minus four minus five. भाई ये फोर एक्स माइनस फोर होगा अपॉन सिक्स का पावर फाइव होगा। तो ये हमारे पास हो जाएगा सिक्स का power x square minus six, यहाँ पे पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी तो सिक्स का पावर हो जाएगा four x minus four minus five मतलब फोर एक्स माइनस नाइन। तो ये हमारे पास हो जाएगा। बेस सेम है, पावर भी इक्वल कर देंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर एक्स माइनस नाइन। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस और फोर एक्स और प्लस हमारे पास three equal to zero. X equal to one satisfied कर रहा है क्या इसको? अगर मैं वन रख रहा हूँ सेटिस्फाइड कर रहा है तो एक्स इक्वल टू वन इसका भी एक सॉल्यूशन होगा। अच्छा वैसे ज़्यादा आसान भी था ये क्वेश्चन। अगर हम इसे देखें तो ये हमारे पास है एक्स का पावर टू का पावर एक्स स्क्वायर सिक्स का power x square minus six और सिक्स का power x minus one into four तो फोर एक्स माइनस फोर और अपॉन सिक्स का पावर फाइव तो फोर एक्स माइनस नाइन, तो x square minus six equal to four x minus nine तो x square minus four x plus three. अगर मैं एक्स इक्वल टू यहाँ पे वन रखता हूँ तो one minus four plus three equal to zero, तो एक्स इक्वल टू वन जो है वो इसका सॉल्यूशन हो सकता है। अच्छा अगर हम यहाँ पे रख के देखें एक्स इक्वल टू वन तो वन रखेंगे तो ये जाएगा हमारे पास सिक्स का पावर माइनस फाइव और यहाँ भी वन रखेंगे तो सिक्स का पावर माइनस फाइव, तो इसका भी solution x equal to one है। तो हमारे पास जो आंसर आएगा उसमें सुधार लीजिए ए बी और डी भी आएगा, इसका ऑप्शन डी भी होगा। अच्छा इतनी मेहनत अपन ने इसमें करी है, थोड़ा आसान तरीका ये है कि हम x equal to ही बोला है ना कि x equal to one किस किस का सॉल्यूशन होगा, तो रख के देख लें दोनों तरफ जहाँ जहाँ भी इक्वेशंस हैं जिसको सेटिस्फाइड कर रहा है वो उसका सॉल्यूशन होगा। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में हम बात करें। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला गया है x क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला गया है कि ये है log of two x square to the base four plus log base four, ये है one upon eight x equal to हमारे पास है लॉग ऑफ पाई और यहाँ हमारे पास है ten pi by four. Then the possible solution of the equation, then the possible solution of, अगर ये गिवन है, then the possible solution of the equation y square plus x plus one into y plus x equal to zero, इसके बारे में बात करनी है। तो टेन पाई बाई फोर की वैल्यू होती है वन और टेन वन की ten pi by four one, तो log one to the base pi हो गया ज़ीरो। अब यहाँ पे बेस सेम है तो ये मल्टीप्लाइड हो जाएगा, मल्टीप्लाइड हो जाएगा तो हो जाएगा two x square upon eight x, तो ये हमारे पास हो जाएगा एक्स से एक्स कैंसिल, तो ये आ जाएगा x y four, log of x y four to the base four equal to zero. तो ये कब ज़ीरो होगा, जब एक्स वाई फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर। हम एक बार रिवर्स चेक करें, फोर सेटिस्फाइड तो कर रहा है, फोर यहाँ रखेंगे तो sixteen into two thirty two, positive हो रहा है, डिफाइन है। फोर यहाँ रखेंगे तो वन अपॉन थर्टी टू, ये भी डिफाइन है, तो एक्स इक्वल टू फोर हमारे पास यहाँ से वैल्यू आ गई। एक्स इक्वल टू फोर अगर हम यहाँ रखेंगे तो y square plus five y plus of four equal to zero आ गया। अब इसमें हमसे क्या पूछा गया है, y की वैल्यूज़ क्या होंगी, तो निकाल लें, तो y square plus four y plus y plus four equal to zero होगा। तो अगर हम ये देखेंगे तो ये हो जाएगा y plus four into हो जाएगा हमारे पास y plus one equal to zero. तो y की एक वैल्यू तो आ जाएगी माइनस फोर और y की दूसरी वैल्यू हो जाएगी माइनस वन। तो माइनस फोर और माइनस वन जो है y की वैल्यू आएगी, तो हमारे पास ऑप्शन आ गया इसका बी और डी। ये क्वेश्चन नंबर हो गया हमारे पास फिफ्थ। हम करते हैं question number six. Question number six देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स अगर देखें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया है n की जो वैल्यू है वो है वन प्लस टू इंटू है log two to the base three और अपॉन हमारे पास है one plus log two to the base three का होल स्क्वायर प्लस हमारे पास है log two to the base six का होल स्क्वायर। ठीक है। अच्छा एक बात ध्यान दीजिए, जैसे ऐसे लिखा है ना लॉग का power log square two to the base six, तो बेसिकली ये लिखा है log two to the base six का होल स्क्वायर। ये यहाँ पे पावर लगने का मतलब होल स्क्वायर है। अब हमें ये बोला गया है कि हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या आता है, प्राइम नंबर आता है, real number which is less than log pi to the base three आता है, real number greater than log six to the base seven आता आता क्या है, इसके बारे में हमसे पूछा गया है। तो अपन ऐसा करते हैं, थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। अगर अपन सिंप्लीफाई करते हैं तो ये क्या लिखा है, ये ये चीज़ देखें, ये क्या लिखा है, जैसे one plus Log two to the base three है, है ना, जस्ट एक थिंकिंग प्रोसेस डेवलप कर रहे हैं पहले। तो इस वन को मैंने लिख दिया log three to the base three और प्लस है log two to the base three, तो ये हो जाएगा log six to the base three, यही लिखा है ना, log six to the base three, सही है भाई। अगर हमने देखा log two to the base three था तो ये log six to the base three का होल स्क्वायर लिखा है। तो अगर मैं देखूं तो मैं इसे इसमें इसमें मैं बेस चेंजिंग थ्योरम लगा दूं तो ये हमारे पास वन प्लस टू, अच्छा इसको भी सिंप्लीफाई कर लो, ये हमने क्या डिनोमिनेटर वाला पार्ट सिंप्लीफाई किया तो इसकी वैल्यू हमारे पास थोड़ा सस्ते में निपटा देते हैं यहाँ पे, ये one plus log two to the base three था तो इसको हमने लिख दिया log three to the base three plus हमारे पास हो गया log two to the base three, तो ये हो गया हमारे पास log six to the base three. तो इसकी वैल्यू जो ये वाली चीज़ है इसकी वैल्यू तो log six to the base three आ गई। अच्छा one plus two into log two to the base three, तो वन तो है log three to the base three है ना, और ये टू चला गया अंदर, तो ये हो गया हमारे पास log four to the base three, तो ये हो गया log twelve to the base three, तो ये हमारे पास log twelve to the base three आ गया। अच्छा log twelve to the base three, चलिए देखते हैं। तो ये ऊपर हमारे पास आ गया, n की वैल्यू हम निकाल रहे थे, n की वैल्यू हमारे पास आ गई log, ऊपर वाले की value log two to the base twelve to the base three और नीचे वाले की value log six to the base three, ये आ गई, और इसका होल स्क्वायर। अच्छा हम ऐसा करते हैं, यहाँ भी हम बेस चेंजिंग थ्योरम लगा देते हैं। अगर हम बेस चेंजिंग थ्योरम लगाएंगे तो ये हो जाएगा log of two upon log of six, और हमने बेस ले लिया थ्री और दोनों का होल स्क्वायर, तो इसका भी स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर। तो ऊपर तो हमारे पास है log six to the base three, नीचे तो है log six to the base three का होल स्क्वायर, और ऊपर है log twelve to the base three plus है log two to the base three का होल स्क्वायर, ये हमारे पास है। अच्छा ऐसा करते हैं, अगर log twelve to the base three जो था, सब थ्री थ्री में चल रहा है, ट्वेल्व को log twelve to the base three ये था ना भाई, ये ये चीज़ थी, इसको अपन वापस ये लिख देते हैं, एक काम करते हैं, अगर वापस ये लिखते हैं तो ये है one plus two into log two to the base three plus log two to the base three का होल स्क्वायर, और log six to the base three को वापस ये लिख देते हैं, तो ये हमारे पास है one plus Log two to the base three. अब a square plus two a b plus b square क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अच्छा नीचे होल स्क्वायर था तो इसका होल स्क्वायर आएगा, और ऊपर हमारे पास आ जाएगा log two to the base three plus one का होल स्क्वायर, और नीचे भी सेम ही चीज़ है, one plus log two to the base three का होल स्क्वायर, कैंसिल हो जाएगा, आंसर वन आ जाएगा। आंसर वन आ गया तो प्राइम नंबर है क्या वन? नहीं है। इरेशनल है? नहीं है। अब क्या ये log pi to the base three से छोटा है? तो भाई ये log pi to the base three की वैल्यू वन से बड़ी होगी कि छोटी होगी, हमें समझना है, है ना। चलिए आंसर वन आ गया, पहले यहाँ तक नोट कर लीजिए। अब आंसर हमारे पास आ गया वन। अब हमें चेक करना है इसका ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी के लिए हम इसकी वैल्यू देखें कि जो वन है वो log pi to the base three से बड़ा होगा कि छोटा होगा। अच्छा पाई की value log three three point one four approximate value होती है। अगर यहाँ पे थ्री होता तो log three to the base three की वैल्यू वन होती। अगर यहाँ पे थ्री से बड़ा कोई नंबर हमने ले रखा है तो आंसर वन से बड़ा आएगा, वन पॉइंट समथिंग आएगा। तो इसकी वैल्यू जो है वन से बड़ी होगी, तो वन की वैल्यू क्या होगी, इससे छोटी होगी। तो ऑप्शन नंबर सी सही है कि real number which is less than log pi to the base three. अब ऑप्शन नंबर डी भी अपन इसी तरीके से समझेंगे। ऑप्शन नंबर डी में बोला गया है a real number which is greater than log six to the base seven. हमारे पास है log six to the base seven. अब भाई अगर यहाँ पे सेवन होता तो वैल्यू वन होगी थी। अब सेवन से छोटा है, सिक्स है, तो वैल्यू जो है वन से छोटी होगी। मैं वन से छोटी वैल्यू को वन माइनस लिख देता हूँ समझने के लिए, वन से छोटी, तो ये लेस देन वन है तो वन इससे ग्रेटर देन होगा। तो ऑप्शन नंबर डी भी करेक्ट है और ऑप्शन नंबर सी भी करेक्ट है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आया भाई? भाई ये हमारे पास अगर log six to the base seven है, अगर seven to the base seven होता तो वन होता। अब मैंने सेवन से छोटा कर दिया तो इसका आंसर वन से छोटा हो जाएगा, तो ये वन से छोटा हो गया तो वन जो है वो इससे बड़ा हो गया। सिमिलरली अगर log three to the base three होता तो आंसर वन होता। अब अगर मैंने नंबर थ्री से बड़ा ले लिया तो इसका आंसर वन से बड़ा आएगा, तो वन इससे छोटा हो गया। तो ये ऑप्शन नंबर सी और डी दोनों इसका ऑप्शन हो गए। अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन के हैं चार part, A B C D. Question number seven का part A, question number seven का पार्ट ए, ये हमारे पास है लॉग ऑफ एक्स और इसके नंबर की जगह हमारे पास है लॉग ऑफ एटीन और ये हमारे पास है log under root two plus under root eight और इसकी वैल्यू है माइनस हाफ। अब देखो भैया, इस क्वेश्चन को करने के लिए हम कुछ समझ में तो आया नहीं रहा है क्या हो रहा है, हम इसका सहारा लेते हैं। इसका सहारा हमने ऐसे लिया कि भाई ये root two plus root eight है, अगर मैं इसका स्क्वायर करता हूँ तो a square plus b square plus two a b तो ये हो जाएगा दस प्लस आठ मतलब अट्ठारह। तो under root two plus under root eight की जो वैल्यू का होल स्क्वायर था वो अठारह है, तो इसकी वैल्यू अठारह का अंडर रूट होगी। तो अगर मैंने ये एटीन का अंडर रूट रख दिया तो ये हो गया एटीन का अंडर रूट और ये हो गया एटीन, ये आ गया लॉग एक्स। अब एटीन का पावर क्या लगाऊं कि एटीन का अंडर रूट आ जाए वन बाई टू, तो ये आ गया log of one by two का power one by two to the base x equal to minus half. अब ये एक्स यहाँ चला गया तो one by two equal to x का पावर माइनस हाफ, तो वन बाई टू मतलब one upon under root x, तो अंडर रूट एक्स की वैल्यू कितनी हो गई टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई फोर। अच्छा एक्स की वैल्यू फोर यहाँ डिफाइन है क्योंकि बेस पॉजिटिव और not equal to one हो रहा है, मतलब रिजेक्ट होगी नहीं, तो answer x equal to four जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। तो ए का जो आंसर था वो ऐसे ही था, चलो सही है, ये हो गया। ए के बाद अपन करते हैं बी। बी में बोला गया है the number of integral pair of x y sum is equal to product. भाई हमारे पास दो नंबर हैं, इनका सम और प्रोडक्ट के इक्वल है। तो देखो अभी अपन ग्राफ तो वगैरह बना के नहीं बताऊंगा मैं आपको, सीधा करते हैं हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो y की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास x y minus of y की वैल्यू आ जाएगी x, y into x minus one की वैल्यू आ जाएगी x और y equal to x upon x minus one. अच्छा ये दोनों इक्वल कब होंगे? ये दोनों इक्वल केवल जब होंगे जब x equal to Y होगा। सम और प्रोडक्ट जब इक्वल होते हैं, बचपन से हम पढ़े हैं कि जब हमारे पास x equal to Y होगा, तो हम x equal to Y होगा जब x equal to zero होगा और x equal to to होगा, ठीक है। तो हमारे पास इसके दो सॉल्यूशन आ जाएंगे। तो नंबर ऑफ इंटीग्रल पेयर कितने हो जाएंगे टू, टू मतलब ऑप्शन नंबर क्यू हो जाएगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बी के बाद क्वेश्चन नंबर सी पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सी अगर देखें तो क्वेश्चन नंबर सी में x की वैल्यू दी है one upon two minus three का अंडर रूट का अंडर रूट, और y की वैल्यू दी है one upon two plus three के अंडर रूट का अंडर रूट। भाई साहब क्वेश्चन चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है अंडर रूट के अंदर परफेक्ट स्क्वायर बनाओ और हमें सॉल्व करो। अब two minus under root three तो किसी का अंडर रूट होता नहीं है, तो हम ऐसा करें two minus under root three तो किसी का अंडर रूट होता नहीं है, तो हम इसमें टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दें, ठीक है। Two minus under root three तो किसी का अंडर रूट होता नहीं है, तो मैंने इसमें टू से मल्टीप्लाइड कर दिया और टू से डिवाइड कर दिया, तो ऊपर हो गया four minus two under root three upon two, तो ये हो गया three plus one minus two under root three upon two, तो हो गया under root three minus one का whole square upon two equal to two minus under root three. ठीक है भाई, टू से ही करना पड़ेगा ना, सही है। तो two minus under root three का जो अंडर रूट होगा वो होगा root three minus one upon root two, तो ये वाली जो x की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी इसका रेसिप्रोकल, तो root two upon root three minus one. Similarly y की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी root two upon root three plus one. ये x और y की वैल्यू हो गई। हमसे बोला x minus Y की वैल्यू निकालो, तो इसको हम रैशनलाइज कर दें। रैशनलाइज करेंगे तो ऊपर तो हमारे पास क्या जाएगा रूट थ्री प्लस वन और नीचे थ्री माइनस वन टू, तो टू से अंडर रूट टू कैंसिल हो गया, अंडर रूट टू अपॉन में जाएगा, तो ये x की वैल्यू ये जाएगी और y की वैल्यू हो जाएगी root three minus one upon root two. अगर मैं x minus Y करता हूँ तो रूट टू तो सेम है, ये हो जाएगा root two three plus one minus root three plus one, ये दोनों कैंसिल, तो टू अपॉन रूट टू की वैल्यू आ गई हमारे पास रूट टू। तो x minus Y का होल स्क्वायर क्या आ गया टू, टू मतलब आ गया ऑप्शन नंबर क्यू, तो सी का भी ऑप्शन हमारे पास क्यू आ गया। एक बार और समझ लो भाई, यहाँ पे हमारे पास अंडर रूट का अंडर रूट था, तो ये क्वेश्चन ही चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि इसका कंप्लीट, इसका कोई परफेक्ट स्क्वायर क्रिएट करो अंदर। तो मैंने परफेक्ट स्क्वायर क्रिएट करने के लिए two minus under root three था, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो four minus two under root three आ गया। फोर को लिखा three plus one minus two under root three, तो ये हो गया रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन टू। अब इसका भी अंडर रूट लेंगे तो root three minus one upon two. अब कई लोग कहेंगे यहाँ पे मॉड क्यों नहीं लिया, तो मॉड इसलिए नहीं मॉड लिया, लेकिन मॉड ये चीज़ पॉजिटिव है, root three minus one positive है, तो मॉड पॉजिटिव साइन के साथ ओपन होगा, ठीक है। और जिनने मॉड बिल्कुल ही नहीं पढ़ा है तो वो ये देखें, इसे हम रूट थ्री माइनस वन लिखेंगे, वन माइनस रूट थ्री नहीं लिखेंगे, क्योंकि आंसर अंडर रूट की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए, तो इसलिए पॉजिटिव आ रही है तो रूट थ्री माइनस वन होगा। तो अगर x की वैल्यू देखें इसका रेसिप्रोकल तो root three root two upon root three minus one, तो y की value root two upon root three plus one. हमें x minus Y निकालना है तो हमने इसको रैशनलाइज कर दिया और सब्ट्रैक्ट कर दिया तो x minus Y आ गया, उसका स्क्वायर कर दिया तो टू आंसर आ गया। c के बाद देखें d, चलिए d देखिए, d d में हमारे पास जो है x की वैल्यू है वन प्लस वन अपॉन, फिर टू प्लस, फिर वन अपॉन, फिर वही वन प्लस है, तो ये हमने x ले लिया। अब अगर ऐसा है तो बोला गया है, एक बार लिख के बता दें अगर कंफ्यूजन हो रहा हो तो। फिर ऐसा है one plus one upon two plus one upon one plus one upon two plus one upon one plus one upon two plus one upon, ये सब चीज़ें चल रही हैं, है ना। तो हमने कहा भाई ये जो चीज़ है ये पूरी की पूरी x ही है, तो x की वैल्यू है one plus one upon two plus one upon x, ये चीज़ नहीं, ये चीज़ x आएगी, है ना, ये चीज़ x है। तो ये हमारे पास हो गया x equal to one plus, ये एल सी एम लिया हमने तो ये x ऊपर चला गया और ये हो गया टू एक्स प्लस वन, ये two x into two x plus one equal to two x plus one plus x, सही क्या है ये लिखा है, फिर से लिखते हैं एक बार d।
डी में हमारे पास है x equal to one plus one upon two plus, फिर वन अपॉन वन प्लस, फिर वन अपॉन टू प्लस, फिर वन अपॉन वन प्लस, फिर वन अपॉन टू प्लस, ये है। तो ये पूरी चीज़ हमारे पास x के जैसे हो जाएगी। तो x equal to आ गया one plus one upon two plus one upon two plus one upon x। तो ये हो जाएगा हमारे पास x one plus one upon two x plus one और x यहाँ चला जाएगा। तो ये हमारे पास हो जाएगा x, ये हो जाएगा two x plus one plus x upon two x plus one. ये यहाँ जाएगा तो x into two x plus one equal to two x plus one plus x, two x square plus x equal to two x plus one plus x, ये कैंसिल हो गया। तो two x square equal to two x plus one ये आ गया। भाई ये पूरा x था तो वन अपॉन एक्स था, वन अपॉन एक्स हो गया, ये two x plus one upon x हो गया, x ऊपर चला गया, फिर इसका L C M two x plus one आ गया तो two x plus one plus x upon two x plus one ये यहाँ चला गया, तो सिंप्लीफाई होकर ही आ गया। अब जो क्वेश्चन है उसमें हमें क्या निकालना है, जो क्वेश्चन उसमें निकालना है टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। तो टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर निकालना है तो four x square minus four x plus one आएगा, तो मैंने इसमें फोर से मल्टीप्लाइड कर दिया, टू से मल्टीप्लाइड कर दिया, तो four x square equal to four x plus two आ गया। तो ये हो गया four x square minus four x equal to two, दोनों तरफ प्लस वन कर दिया, four x square minus four x plus one equal to three. तो टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, थ्री। थ्री मतलब ऑप्शन नंबर are, यही आंसर है। तो इस तरीके से हमने आज DPP नंबर फाइव और DPP नंबर सिक्स का डिस्कशन किया है। तो इन डीपीपीज़ को एक बार और कर लीजिएगा, और अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, तो हम उसका डिस्कशन करेंगे। Thank you.